सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ कर रहे हैं और उसके अंदर आप यूट्यूब यूज़ करते हैं और यूट्यूब जब आप ओपन करते हैं यूट्यूब एप्लीकेशन को तो आपको कुछ इस तरह से एरर दिखाता है, connect to the internet, और आपका इंटरनेट भी अच्छा खासा चल रहा होता है, फिर भी अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। यहाँ पर सबसे पहले जो मेन प्रॉब्लम आएगी गाइस इंटरनेट की वजह से, तो आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। आप देखिएगा सबसे पहले जो भी आपका वाईफाई से कनेक्टेड है तो एक बार उसको बंद करके फिर से वाईफाई से कनेक्ट हो जाइएगा। अगर आप मोबाइल डाटा यूज़ कर रहे हैं तो मोबाइल डाटा को जो है बंद करके फिर से ऑन कर लीजिएगा, या फिर आप सिंपल सा काम करिएगा, एयरप्लेन मोड जो होता है आपका एयरप्लेन मोड जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं, उसको एक बार अनेबल करिएगा। अनेबल करने के बाद ऊपर से नेटवर्क्स वगैरह चले जाएंगे। जैसे आपके नेटवर्क चले जाएंगे फिर यहाँ पर जो आपको इसको बंद कर देना है। बंद करने के बाद फिर नेटवर्क्स यहाँ पर दोबारा से आएंगे और जो भी आपकी नेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो ये काम आपको कर लेना है। ये करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको यहाँ पर प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है यूट्यूब। तो यहाँ पर यूट्यूब को सर्च कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यूट्यूब आ चुका है। यहाँ से यूट्यूब को आपको करना होगा अपडेट। यहाँ पर देख सकते हैं ओपन का यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रहा है। अगर आपको अपडेट लिखा मिल जाए तो उसको अपडेट कर लीजिएगा। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कई बार क्या होता है टेक्निकल इशू होने की वजह से भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो इसको अप टू डेट रखें। देन उसके बाद यहाँ पर डायरेक्टली आ जाइए सेटिंग के अंदर। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स पर आना है और यहाँ पर आपको यूट्यूब को सर्च कर लेना है। यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर लिखा हुआ है रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज, इस पर आना है। ये आपका बंद होगा, मोबाइल डाटा में होगा जो भी आपका बंद होगा। अगर आपका वाईफाई से भी है तो उसको भी ऑन कर ले। जो भी आपको निशान मिले, जो भी आपको लिखा मिले उसको अनेबल कर ले और ओके कर दे। यहाँ पर आने के बाद जो है ऊपर ऐप परमिशंस पर आइएगा। ऐप परमिशंस में आने के बाद जितनी भी परमिशंस होंगी उनको अलाउ कर देना है आपको। देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी परमिशंस हैं, सभी को मैं अलाउ कर देता हूँ। आप भी सभी परमिशंस को अलाउ कर दीजिएगा। जैसे आप परमिशंस अलाउ कर देंगे देन उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद एक काम करिएगा, नीचे क्लियर डेटा लिखा है इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ से इसका क्लियर कैच कर दीजिएगा। यहाँ पर क्लियर कैच लिखा आया है तो क्लियर कैच कर दीजिएगा। क्लियर कैच करने के बाद आप देखेंगे यूट्यूब चलाकर तो आपकी प्रॉब्लम आपको सॉल्व मिलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आ जाती है तो आप यहाँ से इसका क्लियर ऑल डेटा भी कर सकते हैं। फिर आप लॉगिन कर लीजिएगा, आप जो भी आपको अकाउंट में आप जो भी आईडी आपको ईमेल आईडी आपको लॉगिन करनी है। तो गाइस बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपकी वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना ताकि उनको ये प्रॉब्लम हो तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.